जब बात हो मुस्लिम वोटर्स को लुभाने की तुभला कोई पार्टी कैसे पीछे रह सकती है जहां एक ओर समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर आजम खा जेल में बन है और उनके परिवाण से लेकर समर्थक तक सब समाजवादी पार्टी से दूरी बनाने की बात कर रह हैं तो वहीं कॉंग्रेस पार्टी कहां इस मौके को छोड़ेगी राजनीती में अपना वजूद वापस बनाने में लगी कॉंग्रेस की तरफ से आज यूपी कॉंग्रेस के महर सचेव सचिन चौधरी ने खुलकर अपना बयान सोशन मेडिया पर बाइरल कर दिया इससे व भाजपा से मिली हुई है सर्फ कॉंग्रेस ही भाजपा के खिलाफ डट कर खड़िये मैं उनका कहना है कि कॉंग्रेस एक मात्र विपक्ष है और देश के साथ है मैं कॉंग्रेस की लाइन इवियम पर सवाल उठाने वाली प्रणाले भी उन्होंने अपनाई वार कहा कि आज इवियम में घोटाला करके 20 से 25,000 वोट डाल कर जीता जा सकता है करती है एक बीजेपी जो हिंदु और मुसल्मान दोनों का नुक्सान करती है एक कॉंग्रेस जो सब के साथ है यह दो आइडिलोजी देश में काम करती है दूसरा कोई विपक्ष नहीं है विपक्स नहीं है वो मेरी सपील को स्विकार करें और एक बार मोका दें कॉंग्रेस में सब का सम्मान होता है और आज छोटे इतने भी दल है यह कहीं न कहीं बहुत जल्दी डर जाते हैं लगिन कॉंग्रेस इस देश की बुनियादों में हैं देश की आजादी में हैं देश के लोगों के साथ ह आज इस तरह से चुनाव जीते जा रहे हैं इवियम को हैक करके 20-25 यार बुर्डुल खुद डाली जा रही है वो देश आप बचा सकते हैं आज आजम खां साथ आईए कंदे से कंदा मिलाके काम करेंगे और जितने भी ये लोग हैं जो दंगे कराकर उनको फोटे चलाते हैं उन सब के साथ हिसाब लेंगे देखना ये होगा कि क्या सपानेता आजम खां कॉंग्रेस महा सचीर सचिन चौधरी के इस बयान को गंभीरता से लेते हैं या नहीं